नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो, इनका नाम है अजय। बाई प्रोफेशन ये एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है एंड इनका एज है चौबीस साल। यूपी गोरखपुर से बिलोंग करते। इन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट किया जनवरी 2022 से। उस टाइम पे लैक ऑफ नॉलेज की वजह से इन्होंने कुछ fundamentally weak company and cyclical companies को पिक किया था। हालांकि स्टॉक मार्केट में 80 से 90 परसेंट जो कंपनीज लिस्टेड है वो सिक्लिकल होते। हाँ, डिफरेंस ये है कि कुछ कुछ कंपनीज में सिक्लिकलिटी बहुत एक्सट्रीम लेवल पे होता है, बहुत ज़्यादा होता है, एंड कुछ कुछ कंपनीज में जो सिक्लिकलिटी है वो काफ़ी कम होता है। For example Asian Paint, Pidilite, in companies में सिक्लिकलिटी बहुत कम है। फॉर एग्जाम्पल जो टाटा स्टील है या जो स्टील कंपनीज है या जो ऑटो कंपनीज है, जो सीमेंट कंपनीज है, या किसी ने आज पॉलीप्लेक्स के ऊपर कमेंट किया, राइट, तो वो जो पैकेजिंग इंडस्ट्री है वो सारा cyclical and highly cyclical sector है। तो सिक्लिकलिटी थोड़ा बहुत सारी कंपनीज में होता है, इंडस्ट्री में होता है, कुछ कंपनीज में ज़्यादा होता है, कुछ कंपनीज में कम होता है। तो पकड़ के चलते कि आपने हाईली सिक्लिकल वाली कंपनीज में निवेश किया था एंड फंडामेंटली वीक कंपनी में निवेश किया था। उसके बाद दोस्तों इन्होंने यहाँ पे Portfolio Review का वीडियो देखा हमारे चैनल का, देन उसके बाद दो तीन महीने फॉलो किया एंड देन उसके बाद दिवाली के शुभ मुहूर्त से इन्होंने quality and fundamentally strong companies को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना स्टार्ट किया। देन आई होप कि आपके पोर्टफोलियो में वीबीएल का स्टॉक होगा। क्यों? क्योंकि इसी चैनल पे हमने एक लाइव पोर्टफोलियो क्रिएट किया एंड वहाँ पे दिवाली के टाइम पे बॉर्डर ट्रेडिंग के दिन हमने यहाँ पे वीबीएल को ऐड किया था। तो आई होप कि आपने वो शॉर्ट वीडियो देखा होगा। तो देखेंगे आगे पोर्टफोलियो में कैसे स्टॉक है, कितने स्टॉक है। उसके बाद इन्होंने कुछ पॉइंट हाईलाइट किया है दैट, uh, अपने पोर्टफोलियो से जो ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। सबसे पहला है इनका investment goal, creating my long term wealth through this portfolio. Okay, then risk tolerance क्या है? For this portfolio I want to take moderate risk, I am expecting at least 16 to 18 percent C A G R. I think इतना सी ए जी आर अगर आपको मिले तो लॉन्ग रन में मैसिव वेल्थ क्रिएट किया जा सकता है। ओके, क्योंकि 16-18 परसेंट का रिटर्न कम नहीं होता है। ओके, एंड एक ठीक ठाक एक्सपेक्टेशन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में आते ही एक साल या डेढ़ साल एक्सपीरियंस नहीं होता, बट वो 25 परसेंट थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन रखते हैं। कुछ कुछ लोग तो 35-40 परसेंट का भी सी ए जी आर का एक्सपेक्टेशन रखते हैं। आई थिंक रखा जा सकता है, आप कर सकते हो, बट बड़े बड़े फंड मैनेजर जिनके पास 15 साल, 20 साल, 25 साल का एक्सपीरियंस है वो भी नहीं रखते। तो इस बार से 16-18 परसेंट आई थिंक बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन है। उसके बाद टाइम होराइजन है, I want to hold this portfolio at least 20 years. Okay, बहुत अच्छी बात है। देन बाय ऑन डिप ये करेंगे and I will invest 70 to 90 thousand per month on buy on dip strategy in this portfolio. Okay, इतना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ह्यूज वेल्थ क्रिएट किया जा सकता है एंड हर साल अपना जो इन्वेस्टमेंट का अमाउंट है उसको 10% से इंक्रीज भी करने वाले, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद इन्होंने बताया दैट इनके पोर्टफोलियो के जो नंबर ऑफ स्टॉक है उसको कट करना है एंड उसको 20 के नीचे लाना है। ओके, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद इन्होंने बताया that please guide me the investment strategy for the stocks which are growing the momentum like Polycab. यानी कि बेसिकली क्वेश्चन ये है कि जहाँ पे मैं निवेश करता हूँ वहाँ पे स्टॉक में मोमेंटम है, स्टॉक कंटिन्यूसली भागते जा रहा है, ज़्यादा गिर नहीं रहा है, तो वैसे वाले कंपनी में एवरेज कब करे एंड कैसे करे। देखिए सबसे पहले तो जब भी आप कोई कंपनी में निवेश करते हो, आई होप मैक्सिमम लोग नहीं करते, बट आप लोग करना स्टार्ट कर दीजिए एंड वही फाइनेंशियल मॉडलिंग।
तो फाइनेंशियल मॉडलिंग के ऊपर हमने दो वीडियो पोस्ट किया, एक एशियन पेंट वाले वीडियो में डिस्कस किया एंड एक हमने रिसेंटली बालाजी अमाइन वाले वीडियो में डिस्कस किया मेन चैनल पे, Guide to Investing चैनल पे। जिन्होंने अभी तक बालाजी अमाइन का वीडियो नहीं देखा, आप जरूर जाकर देखिए। आपके पोर्टफोलियो में वो स्टॉक हो या नहीं हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट वहाँ से आपको फाइनेंशियल मॉडलिंग करना सीखने को आ जाएगा एंड बहुत कुछ आपको सीखने को वहाँ से मिलेगा। ओके, तो क्या है ना कि मान लो कि आपने पॉलीकैब में फॉर एग्जाम्पल हज़ार रुपये पे निवेश किया। ओके, पॉलीकैब का स्टॉक वहाँ से बहुत भाग गया एंड आज के दिन जो स्टॉक है वो दो हज़ार पे, आपको हंड्रेड परसेंट का रिटर्न मिला। तो अभी आप और इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो। अभी देखिए रीज़न ये नहीं होना चाहिए कि स्टॉक में मैंने निवेश किया हंड्रेड परसेंट भाग गया, कंपनी तो बहुत अच्छा करा है और पैसा डाल देता हूँ। रीज़न क्या होना चाहिए कि अभी कंपनी का स्टॉक दो हज़ार पे, कंपनी का मार्केट कैप मान लो कि चालीस हज़ार करोड़ पे आ चुका है, तो क्या इधर से कंपनी डबल हो सकता है? एंड अगर होगा तो कितने टाइम पीरियड के अंदर होगा? जैसा आपका रिटर्न का एक्सपेक्टेशन है, आपको चार साल में अगर डबल हो जाए आपका पैसा, बहुत अच्छी बात है, राइट? तो बहुत अच्छा रिटर्न, आपका रिटर्न जो है, जो टारगेट है सी एच आर का, वो अचीव हो जाएगा। तो आपको क्या देखना पड़ेगा कि अभी पॉलीकैब का जो मैनेजमेंट है वो अगले तीन साल के लिए, चार साल के लिए कितना रेवेन्यू टारगेट कर रहा है, कितना मार्जिन एक्सपेक्टेशन है, तो प्रॉफिट कितना बन सकता है। तो उस बेसिस पे देखिए कि अभी क्या लॉजिक बन रहा है पॉलीकैब में निवेश करने का, या दूसरा कोई अपॉर्चुनिटी है जहाँ पे निवेश करके अच्छा पैसा बन सकता है। तो मैं तो पर्सनली ऐसे सोचता हूँ, ऐसा नहीं कि कोई कंपनी हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे दिया तो उसी में ही पैसा डालना है। क्या इस लेवल पे निवेश करना सेंस बन रहा है दूसरे कंपनी से? तो अगर बन रहा है तो निवेश कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल वीबीएल के ऊपर हम काफ़ी डिस्कस करते हैं, तो अभी भी एफ एम सी जी कैटेगरी के अंदर देखेंगे तो वीबीएल का जो वैल्यूएशन है उस वैल्यूएशन के ऊपर बेस्ट ग्रोथ वही पोस्ट कर रहा है, तो वहाँ पे अभी भी सेंस बनता है कि वो कंपनी में पैसा डाल दो अगर उस सेक्टर में डालना है पैसा। ओके, तो ऐसे मैं डिसीजन लेता हूँ एंड मोमेंटम स्टॉक में वही आप करिए दैट uh, अगर आपको वैल्यूएशन रीजनेबल लगे तो आप निवेश कर सकते हो अगर आपका चार साल पाँच साल का व्यू है। उसके बाद दोस्तों इन्होंने और क्या बताया, इन्होंने बताया कि इसके अलावा जो मेन पोर्टफोलियो है इसके अलावा इनके पास स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक और अकाउंट है जहाँ पे शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग ये करते हैं एंड uh, उसके अलावा म्यूचुअल फंड का भी इनके पास पोर्टफोलियो है, तो वहाँ पे पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया है एंड बाकी इन्होंने अभी इन्वेस्टमेंट स्टॉप कर दिया क्योंकि इन्होंने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो खुद का स्टार्ट कर दिया, खुद डायरेक्ट स्टॉक पिकिंग कर रहे हैं। अभी देखिए मुझे क्या लगता है कि आप सत्तर से लेके कितना था, नब्बे हज़ार समथिंग कुछ था, हाँ सेवेंटी टू नाइन्टी के इन्वेस्टमेंट करेंगे पर महीने। आई थिंक कि आप इधर से थोड़ा पैसा म्यूचुअल फंड में भी डाल सकते हो, क्योंकि आपने क्या सोचा कि मुझे यहाँ पे बहुत हद तक आ गया है अच्छा स्टॉक पिकिंग तो मैं डायरेक्टली निवेश कर देता हूँ। बट आपको एक चार से लेके पाँच साल के व्यू लेकर चलना चाहिए एंड आप देखिए चार साल बाद पाँच साल बाद आपका जो डायरेक्ट पोर्टफोलियो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो कितना रिटर्न दे रहा है सालाना एंड जो म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो वो कितना रिटर्न दे रहा है। तो कंपैरिजन करने में बहुत ही आसानी होगा एंड कंपैरिजन करके देखिए अगर आप बीट करें म्यूचुअल फंड के रिटर्न को मार्केट को, बहुत अच्छी बात है, कंटिन्यू करें। अदरवाइज अगर आप मार्केट का रिटर्न या म्यूचुअल फंड का रिटर्न बीट नहीं कर पाते तो लॉजिक नहीं बनता है कि मैं डायरेक्ट स्टॉक पिकिंग करूँ, इतना ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करूँ, फिर भी मेरा रिटर्न म्यूचुअल फंड से कम है। तो आई थिंक आप म्यूचुअल फंड को कंटिन्यू कर सकते हैं, चार पाँच साल बाद उसको रिव्यू कर सकते हो कि कहाँ पे कितना रिटर्न बन रहा है, उस बेसिस पे डिसीजन ले सकते हो।
अभी आई थिंक यहाँ पे बंद कर देना वो मेरे लिए सही डिसीजन है, अगर मैं होता तो मैं कंटिन्यू करता एंड अभी मैं, मैं खुद का म्यूचुअल फंड कंटिन्यू करता हूँ। ओके, तो ये मेरा पर्सनल डिसीजन है, पर्सनल व्यू है। जो लोग वीडियो देख रहे हैं आपके हिसाब से क्या लगता है आप अपने अपने हिसाब से कमेंट करके बता सकते हो। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है six lakh sixty two thousand का। करेंटली पोर्टफोलियो का साइज सात Lakh के आसपास जा चुका है। तो थर्टी सेवन थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है, साढ़े पाँच परसेंट का प्रॉफिट है। पोर्टफोलियो में टोटल ट्वेंटी फोर कंपनीज है। अभी क्योंकि दोस्तों पोर्टफोलियो तक आते आते वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है, तो हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा जल्दी कवर करें एंड कंपनीज के बारे में थोड़ा जल्दी डिस्कस करें। तो पहला कंपनी है एफएल एंड बीच बीच में इन्होंने जो एलोकेशन है वो भी दिया है टू पॉइंट सिक्स परसेंट का, उन्नीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, अभी हो रहा है loss. FL is a good company and growing company. Valuation sustain होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा कि एक्चुअल वैल्यूएशन कितना मिलना चाहिए, क्योंकि एक ऐसे टाइम पे लिस्ट हो उसके बाद ही बुल मार्केट स्टार्ट हो गया तो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएशन इसको मिला, तो उसके लिए टाइम लगेगा। बाकी बिजनेस ग्रोइंग है तो आई थिंक होल्ड अप कर सकते हो। Then एपीएल अपोलो साढ़े तीन परसेंट के आसपास का एलोकेशन, छः परसेंट का लॉस, पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट। कंपनी अच्छा है, ग्रोइंग है, स्ट्रॉन्ग है, आप होल्ड कर सकते हो। बट अभी आई थिंक बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो main channel guide to investing channel पे जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, how to make ten X return पूरा प्लेलिस्ट आप देख लीजिए, बहुत कुछ आपको समझ में आ जाएगा। एपीएल अपोलो में क्या है कि बिजनेस तो ग्रो कर रहा है, बट इधर पे इस टाइम पे डबल इंजन काम करने का पॉसिबिलिटी थोड़ा कम है, क्योंकि वैल्यूएशन काफ़ी ऊपर जा चुका है, स्टॉक इस टाइम में सस्ता नहीं है, एक्सपेंसिव काइंड ऑफ थोड़ा सा बन चुका है, तो वो पॉइंट आपको जरूर देखना चाहिए। देन है एशियन पेंट 4.4 परसेंट का एलोकेशन एंड अट्ठाईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, सात परसेंट का प्रॉफिट, अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, आप सिंपली होल्ड करें। देन है एस्ट्रल 4.7 परसेंट का लोकेशन, 29,000 का इन्वेस्टमेंट है, तेरह परसेंट का प्रॉफिट, ये भी स्ट्रॉन्ग है एंड क्वालिटी कंपनी है, क्वालिटी मैनेजमेंट है, होल्ड करना चाहिए। देन इनके पास है डीमार्ट 6.3 परसेंट का लोकेशन, 46,000 का इन्वेस्टमेंट, पाँच परसेंट का लॉस, स्ट्रॉन्ग है, होल्ड करेंगे, लॉस रिकवर्ड हो जाएगा एंड कंसिस्टेंट परफॉर्मर है तो आप होल्ड कर सकते हो। Then is my trip 2.3 percent का लोकेशन, सोलह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, चार परसेंट का लॉस। तो इज माई ट्रिप में एक चीज़ मुझे समझ में नहीं आता जिस वजह से मैं एज ऑफ नाउ इन्वेस्टेड नहीं हूँ। अगर आप 2022 मार्च में देखेंगे फाइनेंशियल ईयर में 107 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने बनाया था, बट कैश फ्लो में जाके देखेंगे तो 9 करोड़ का प्रॉफिट आपको देखेगा, right, cash from operating activity. तो प्रॉफिट कैश में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, तो वो क्यों नहीं हो रहा है वो रीज़न मुझे समझ में नहीं, क्योंकि कंपनी तो टिकट का जो बुकिंग है वो तो एडवांस में करता है, तो वो चीज़ समझ में नहीं आए, तो इस वजह से मैं एज ऑफ नाउ इन्वेस्टेड नहीं हूँ। बाकी आप पढ़ के देखिए, अच्छा लगता है, बहुत अच्छी बात है। तो फाइन ऑर्गेनिक फोर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, पाँच परसेंट का लोकेशन, तेरह परसेंट का लॉस। एक दो क्वार्टर खराब आ सकता है, but I think long term के लिए अच्छा कंपनी है तो होल्ड कर सकते हो। बाकी छोटा है साइज में तो वोलेटिलिटी थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, बाकी लॉन्ग टर्म चार्ट बहुत ही अच्छा है। Then हरिओम पाइप पाँच हज़ार दो सौ का investment, one point six percent allocation, one twenty four percent का प्रॉफिट। बढ़िया कंपनी, बहुत ही बढ़िया रिटर्न दे रहा है, आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। छोटा कंपनी है बट परफॉर्मेंस अच्छा है तो स्टॉक भी काफ़ी भाग रहा है। Then Infosys 1.8 percent allocation, thirteen thousand nine hundred का इन्वेस्टमेंट, नाइन परसेंट का लॉस, स्ट्रॉन्ग है, होल्ड आप कर सकते हो, बट हाँ इन्फोसिस में हो सकता है नियर टर्म बहुत ज़्यादा रिटर्न ना बने एंड बहुत ही बड़ा लार्ज कैप कंपनी है तो ग्रोथ आपको बहुत एग्रेसिव नहीं मिलेगा, तो वो भी दिमाग में होना चाहिए। Then L T M I T and thirty eight thousand का इन्वेस्टमेंट, छः परसेंट का एलोकेशन, ग्यारह परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट, तो it's a good company, strong company L T M I T, तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। ओके, उसके बाद नेक्स्ट कंपनी के पास है बजाज फाइनेंस एंड 12.6 परसेंट का लोकेशन दिया है इन्होंने 79,000 का इन्वेस्टमेंट, दस ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट। अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, क्वालिटी मैनेजमेंट है, बहुत ही बढ़िया ग्रोथ ला रहा है, लार्ज कैप होने के बावजूद भी होल्ड करना चाहिए। Then कैंपस तेईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, तीन परसेंट का लोकेशन, आठ परसेंट का loss. Campus is a good company and growing company, but problem एक ही है कि वैल्यूएशन इस टाइम में थोड़ा एक्सपेंसिव साइड में है, 98 का पी रेशियो है, तो वो रीज़न की वजह से स्टॉक नहीं भाग पा रहा है। बाकी बिजनेस बहुत अच्छा है, दस साल होल्ड करना है तो कर सकते हो। तीन सी डी एस एल पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, दो परसेंट का लोकेशन, पाँच परसेंट का लॉस। ये भी क्वालिटी कंपनी है, डोपोली है, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, ज़्यादा कॉम्पिटिशन नहीं है, एंट्री बैरियर है बिजनेस में, तो शॉर्ट टर्म में शैलो सिक्लिकलिटी होगा, बट लॉन्ग टर्म के लिए it's a good company. Then Deepak nitrite and सत्रह हज़ार छः सौ का इन्वेस्टमेंट, टू पॉइंट सेवन परसेंट का एलोकेशन, नौ परसेंट का profit. I think Deepak Nitrite is a good company and अच्छा मैनेजमेंट है, कैपेक्स हो रहा है। रिसेंटली आज एक बहुत बढ़िया खबर न्यूज़ निकल कर आया कि और भी ज़्यादा कैपेक्स कंपनी करेगा अगले पाँच साल में, तो वो वीडियो आपको मेन चैनल पर मिल जाएगा, आप ज़रूर जाके देख सकते हो। देन है डिवीज लैब एंड थर्टी टू थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, फोर पॉइंट फोर परसेंट का लोकेशन, अभी लॉस है। अभी ये तो 2024 फाइनेंशियल ईयर होगा, ये डिवीज के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं होगा क्योंकि कोविड की वजह से एक हाई बेस बन गया था 2023 में, तो 2024 उतना अच्छा नहीं होगा, बट 2025 काफ़ी बढ़िया आने वाला है, तो लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो। देन डिक्सॉन सत्रह हज़ार तीन सौ का इन्वेस्टमेंट, टू पॉइंट सिक्स परसेंट का लोकेशन, चार परसेंट का प्रॉफिट, बट आई होप कि ये प्रॉफिट और भी बढ़ चुका है क्योंकि आज डिक्सॉन का स्टॉक काफ़ी ऊपर गया है। बढ़िया कंपनी, इंप्रूवमेंट स्टार्ट हो चुका है, तो आप होल्ड कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी नौकरी एंड 3.2 परसेंट का लोकेशन, बाईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, तीन परसेंट का प्रॉफिट। अच्छा कंपनी, अच्छा मैनेजमेंट है, होल्ड कर सकते हो। बाकी टेक कंपनी में थोड़ा प्रेशर जरूर है, but it's a good company. Then P I industries and thirty six thousand का इन्वेस्टमेंट, फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का लोकेशन, सात परसेंट का प्रॉफिट। अगेन एक अच्छा कंपनी, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है एंड रिसेंटली एक्विजिशन भी हुआ है, आप होल्ड कर सकते हो। Then पॉलीकैब इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम, पाँच हज़ार आठ सौ का, एलोकेशन बहुत ही कम, सोलह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। It's a good company, but again जैसे और इन्वेस्टमेंट करना है तो मैनेजमेंट का अब व्यू देखिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा आई थिंक इस टाइम एग्रेसिव ग्रोथ नहीं आने वाला जो मैनेजमेंट का गाइडेंस है उस हिसाब से। तो Polycab is a good company, but correction आता है तो आप ऐड कर सकते हो। तीन सोना कॉम्स एंड सत्ताईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, फोर पॉइंट सिक्स परसेंट का एलोकेशन, पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट। बढ़िया कंपनी, स्ट्रॉन्ग कंपनी, होल्ड करना चाहिए, क्वालिटी कंपनी है। देन एस आर एफ इक्कीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, साढ़े तीन परसेंट का एलोकेशन, ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट। ये भी बढ़िया कंपनी है, स्ट्रॉन्ग कंपनी है, होल्ड करना चाहिए। देन उसके बाद है टाटा एलेक्सी, चालीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, छः परसेंट का लोकेशन, पाँच परसेंट का प्रॉफिट। बढ़िया कंपनी एंड ग्रोइंग कंपनी, तो होल्ड करना चाहिए टाटा एलेक्सी को। उसके बाद लास्ट दो कंपनी, एक है टाइटन जहाँ पे उन्नीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट एंड तीन परसेंट का लोकेशन, बारह परसेंट का प्रॉफिट है, तो कंपनी बढ़िया है, होल्ड करना चाहिए। एंड उसके बाद है V B L, thirty eight thousand का इन्वेस्टमेंट, सिक्स पॉइंट एट परसेंट का एलोकेशन, चौबीस परसेंट का प्रॉफिट। अगेन वी बी एल जैसे मैंने कहा था कि इनके पोर्टफोलियो में होगा तो वी बी एल है, बढ़िया कंपनी है, दोनों को होल्ड करना चाहिए। दोनों में अगर करेक्शन हो तो एलोकेशन इंक्रीज कर सकते हो क्योंकि ग्रोथ रुकने नहीं वाला है अगले चार पाँच साल के लिए, बढ़िया ग्रोथ आने वाला है, तो करेक्शन में ऐड किया जा सकता है। तो दोस्तों इधर पे ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। बाकी सेक्टर वाइज एलोकेशन भी देख सकते हो, बाईस परसेंट कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी में इन्वेस्टमेंट है, देन मटेरियल्स में इक्कीस परसेंट, फाइनेंशियल में पंद्रह परसेंट। मेरा जो भी फाइनेंशियल का एलोकेशन है ये सबसे ज़्यादा इस टाइम पे।
उसके बाद अगर हम मार्केट कैप वाइज देखें तो लार्ज कैप में 50 परसेंट का एलोकेशन, मिड कैप में 33 परसेंट एंड स्मॉल कैप में 17 परसेंट का एलोकेशन इन्होंने दी है। आई थिंक बहुत अच्छी तरीके से डाइवर्सिफाइड आपने किया है अपने पोर्टफोलियो को। तो दोस्तों आप लोगों को इनका पोर्टफोलियो कैसा लगा एंड आपके हिसाब से पोर्टफोलियो में क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, आप इनको नीचे कमेंट करके बता सकते हो। आई थिंक कि अपने पोर्टफोलियो काफ़ी बढ़िया बिल्ड किया एंड बहुत ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ इस पोर्टफोलियो के साथ कुछ कुछ कंपनी को आप ट्रैक ज़रूर करना, जैसे कि आप पॉलीकैब के साथ के को ट्रैक कर सकते हो। आप कुछ हॉस्पिटल कंपनी जैसे कि हमने एन के ऊपर डिस्कस किया मेन चैनल पे काफ़ी ज़्यादा, रिसेंटली कंपनी ने दो दिन के अंदर तीन दिन के अंदर बहुत ही बढ़िया रिटर्न दिया, तो वो कंपनी को आप ट्रैक कर सकते हो, के आई को ट्रैक कर सकते हो। And I C I C I bank large cap के अंदर अगर आप देख रहे हो तो आई सी आई सी आई बैंक मुझे काफ़ी एक बेटर ऑप्शन लगता है, तो वो कंपनी को भी आप ट्रैक कर सकते हो। तो ये कुछ कंपनीज हैं एंड बाकी मेन चैनल पे अच्छे अच्छे कंपनीज और भी मिलते रहेंगे, तो उनको भी आप ट्रैक कर सकते हो। बाकी कौन से कंपनी में क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है। चलिए अभी देखते हैं कि लॉन्ग टर्म में टोटल कितना वेल्थ ये क्रिएट कर सकते हैं अपने इन्वेस्टमेंट के थ्रू। तो अभी सात Lakh का पोर्टफोलियो है एंड इसके ऊपर अगर एवरेज रिटर्न इनको मिल जाए सोलह परसेंट का, एंड जैसे इन्होंने बताया कि अपने पोर्टफोलियो को बीस साल तक होल्ड करने का प्लानिंग है, तो बीस साल तक अगर होल्ड करते करंट इन्वेस्टमेंट को तो वो बन जाएगा 1.3 करोड़ का। बट एक्चुअल वेल्थ तो इनका जो आगे का इन्वेस्टमेंट है, जो SIP ये करेंगे हर महीने, उसके थ्रू क्रिएट होने वाला है। तो SIP का अमाउंट हम ले लेते सत्तर हज़ार का, क्योंकि इन्होंने बताया कि सेवेंटी थाउजेंड से लेकर नाइन्टी थाउजेंड का SIP करेंगे। हम लोअर फिगर ले रहे हैं सत्तर हज़ार का इन्वेस्टमेंट हर महीने, सोलह परसेंट का एवरेज रिटर्न, बीस साल तक अगर कंटिन्यू करते हो तो इधर पे बारह करोड़ का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हो सिर्फ SIP अमाउंट के थ्रू। तो अभी जो पोर्टफोलियो है वो तो इंपॉर्टेंट है, उससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि आगे का इन्वेस्टमेंट आप कौन से कंपनी में करने वाले हो, राइट। तो वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। तो इन्वेस्टमेंट करते टाइम आप कंपनी देखिए, क्वालिटी देखिए, मैनेजमेंट का इंटरव्यू देखिए, मैनेजमेंट का गाइडेंस देखिए कि वो क्या गाइड करे, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि कंपनी उस टाइम पे कौन से वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रहा है, क्या वो कंफर्ट जोन में है, क्या बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो वो आप देखिए। एंड आई थिंक ये सिंपल से कुछ चीज़ों को फॉलो करेंगे, फ्रेमवर्क को फॉलो करेंगे तो एक अच्छा खासा वेल्थ आप लॉन्ग टर्म में क्रिएट कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना, तो ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे आपको Upstox का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे, जिससे हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.